हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, आज के दिन का पहला वीडियो तो आप लोगों ने देख लिया होगा, अगर नहीं देख लिया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर इसको कवर कर लेना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES के ऊपर आज के दिन, ये संडे के दिन एक इंपॉर्टेंट वीडियो यहाँ पे आ चुका है कि अगर कंपनी बंद होती है तो आपके शेयर्स के साथ क्या हो सकता है, आप मतलब इक्विटी शेयर होल्डर को क्या पैसा मिलेगा नहीं मिलेगा, तो इस वीडियो को देख लेना, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं दो दिन के गैप के बाद कल बाजार जो रिज्यूम होने जा रहा है। सो आप सभी लोगों को पता है ये वीडियो मैं हमेशा बनाता हूँ, फ्राइडे का दिन जैसे ही खत्म हो जाता है, सैटरडे संडे वो लिंक ब्रेक हो जाती है, तो वो लिंक मैं वापस इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को ज्वाइन करके देना चाहूँगा कि कौन से स्टॉक आप लोग यहाँ पे फोकस में रख सकते हो। ये कोई रिकमेंडेशन नहीं कि आप कल जाके बाय करो या फिर शॉर्ट करो, ये सिर्फ आप लोगों को एक नॉलेज देने के लिए वीडियो बनाया हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पे फोकस आपका कंटिन्यू होना चाहिए एफ एल इंडिया के ऊपर। एफ एल इंडिया लगातार दो दिन में हम लोग को अपर सर्किट में ही देखने को मिला है। रीज़न बहुत ही सिंपल है, बोर्ड ने यहाँ पे एक के बदले पाँच शेयर के लिए जो स्प्लिट है उसको मंजूरी यहाँ पे दे दी है। हालांकि उसके पेपर वर्क के लिए, ये सारी चीज़ों के लिए कई महीने लग जाएंगे, ये भी आप लोगों को यहाँ पे पता होना चाहिए। आईआरसीटीसी का अभी तक नहीं हुआ तो एफएल का तो बहुत ज़्यादा लगभग दो से तीन महीना लगता है। सो एफएल इंडिया लगातार दो बार अपर सर्किट दिखा चुका है, क्या यहाँ पे अपर सर्किट कंटिन्यू रहेगा कि नहीं, ये देखना कल के दिन के लिए एफएल इंडिया का शेयर आप लोगों के फोकस के मतलब रडार के ऊपर सबसे ज़्यादा मोस्ट फोकस स्टॉक में होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें थ्री आई इन्फोटेक, आप सभी लोगों को पता है थ्री आई इन्फोटेक ये कंपनी फ्राइडे ये आखिरी तारीख थी उस कंपनी में जो भी ट्रेडिंग था। अभी अगर हम लोग बात करें तो ट्रेडिंग यहाँ पे क्या हो जाएगी, सस्पेंड हो जाएगी। यस, इस कंपनी में अभी ट्रेडिंग हम लोग को होते हुए देखने को नहीं मिलेगी। बाद में ये कंपनी डीलिस्ट भी हो जाएगी एंड बाद में कंपनी रिलिस्ट भी हो जाएगी। अगेन कह रहा हूँ, जो लोग सवाल पूछ रहे हैं, मुझे दो सवाल सबसे ज़्यादा इसमें पूछे गए, सर क्या हमारा पैसा डूबेगा? आपका एक रुपये भी नहीं डूबने वाला है, सिंगल रुपी भी आपका नहीं डूबेगा। आपके शेयर यहाँ पे मैंने जैसे बताया दस के बदले एक शेयर हो जाएंगे, बट आपका जो ये शेयर है वो आठ रुपये का नहीं रहेगा, वो अभी जब रीलिस्ट होगा ना तो अस्सी नब्बे रुपये के आसपास रहेगा। ये एक पॉइंट है। And point number two, sir date क्या है, कितना टाइम लगेगा, एक हफ्ता दो हफ्ता, किसी को भी नहीं पता, चार से पाँच महीना भी लग सकता है, डेट पता ही नहीं तो अभी हम लोग क्या बोलेंगे, राइट। सो ये रीलिस्ट होने वाला है, इतना हम लोग कह सकते हैं, सेम लाइक रुचि सोया। सो उसके बाद क्या ये जंप आता है नहीं आता है वो देखना पड़ेगा, बट इतना तो पक्का है कि कल आप लोगों ने इस स्टॉक को एक बार चेक जरूर करना है कि यहाँ पे ट्रेडिंग चल रही है भी या नहीं। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो कैनरा बैंक, कैनरा बैंक के ऊपर आप लोगों का फोकस रहना चाहिए, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है आरजे ने यहाँ पे बहुत बड़ा माल उठाया है, बहुत सारे एक्सपर्ट अभी इस बैंक को रिकमेंड कर रहे हैं। हालांकि मैं अपने साइड से ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ ये बैंक मुझे बिल्कुल भी ठीक नहीं लगा, परफॉर्मेंस खराब है, लगातार लॉस ही देखने को मिल रहा है। अगर आप इसका पाँच साल का भी चार्ट पैटर्न ओपन करोगे तो चौवालीस के नेगेटिव रिटर्न से पाँच साल में। सो, मैं गलत हो सकता हूँ, ऑब्वियसली आरजे के पास ज़्यादा सोर्स रहेंगे, रिसोर्स रहेंगे, नॉलेज रहेगी, राइट, एक्सपर्ट लोगों की टीम रहेगी, तो शायद से कैनरा बैंक में जंप भी आती होगी, पता नहीं। बट इतना तो मैं कह सकता हूँ कि ये तो बैंक मुझे अभी तक खास यहाँ पे नहीं लग रहा है। बट स्टिल पढ़ने के लिए, स्टडी करने के लिए ये भी आप लोगों के वॉच लिस्ट में ज़रूर होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो दोस्तों आप सभी लोगों को मैंने एक वीडियो बना के बताया था कि हैदराबाद, हैदराबाद नहीं, माफ़ कीजिएगा, मद्रास हाईकोर्ट, यस दोस्तों मद्रास हाईकोर्ट की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो उन्होंने ऐतिहासिक फैसला सुनाया था। आप सभी लोगों को पता है बम्पर टू बम्पर इंश्योरेंस की बात करें, मतलब सब कुछ आपको अभी इंश्योरेंस में हर कोई कवर होने वाला है एंड उसका प्रीमियम भी ऑब्वियसली बम्पर रहेगा। सो इसके चलते आप लोगों को कुछ स्टॉक्स मैंने बताए थे, उसमें से आईसीआईसीआई लोम्बार्ड आप लोग देख सकते हो। फ्राइडे के दिन हम लोग को सवा छः परसेंट भागते हुए देखने को मिला, नाइन्टी वन पॉइंट की तेज़ी। न्यूज़ बहुत ही कमाल की है स्टॉक की। तो क्या ये तेज़ी कंटिन्यू रहेगी? तो इसके चलते आप लोगों ने आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के ऊपर फोकस यहाँ पे रखना है। आप उसी वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि न्यू इंडिया इंश्योरेंस ये भी देखा गया है तो सेम ही काम करता है, बट यहाँ पे तेज़ी नहीं रहती क्योंकि ये जो कंपनी है सरकारी कंपनी है, सरकार का मेन काम रहता है सर्विस प्रोवाइड करना, ना कि ज़्यादा प्रॉफिट कमाना। तो इसीलिए यहाँ पे ज़्यादा कोई तेज़ी नहीं देखने को मिली। इनफैक्ट बजाज फिनसर्व भी अगर देखा जाए तो इंश्योरेंस से रिलेटेड काम करते हैं, तो इसमें भी हम लोग को अच्छा खासा रिस्पॉन्स देखने को मिला, दो सौ सत्ताईस रुपये की जंप देखने को मिली है। सो क्या ये तेज़ी कंटिन्यू रहेगी? तो इसके ऊपर भी आप लोगों ने फोकस ज़रूर बना के रखना है, खास करके आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के ऊपर। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो पीजीएचएल, पीजीएचएल के रिजल्ट सामने आए थे, बाजार को नंबर कैसे लगे तो ठीक ठाक लगे, आप लोग देख सकते हैं पॉजिटिव रिस्पॉन्स ही देखने को मिला है। पीजीएचएल की बात करें तो एक सौ तीस रुपये का डिविडेंड का ऐलान उन्होंने किया है। डिविडेंड को पकड़ने के लिए पूरा स्टॉक खरीदना नहीं होता, ये मैं ऑलरेडी आप लोगों को बहुत बार बता चुका, अनटिल एंड अनलेस वो स्टॉक कोई ज़बरदस्ती स्टॉक हो। सो पीजीएचएल भी ज़बरदस्ती है, बट मिड कैप क्वालिटी का है, रिस्की है, वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है, बट स्टिल अगर आप चाहो तो पीजीएचएल के ऊपर फोकस यहाँ पे बना के रख सकते हो। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो आप लोगों का फोकस होना चाहिए मदरसन सुमी की ओर। आप सभी लोगों को पता है मैंने डिटेल वीडियो भी बनाया था दस से पंद्रह मिनट का कि इनके मैनेजमेंट, राइट, जो चेयरमैन है मैनेजमेंट की सबसे बड़ी पोस्ट रही थी चेयरमैन, तो उन्होंने यहाँ पे कुछ बड़े दावे यहाँ पे किए थे। सो मदरसन सुमी की ओर भी आप लोग यहाँ पे फोकस रख सकते हो। उसी के साथ साथ आप सभी लोगों को पता है इलेक्ट्रम अगर ग्रीन टेक की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो इस कंपनी के मैनेजमेंट ने भी बहुत बड़े दावे यहाँ पे किए हैं। इनफैक्ट ये भी बता दिया कि आने वाले दो से तीन महीने में इनको हज़ार बसेस के ऑर्डर भी यहाँ पे मिल सकते हैं, इलेक्ट्रिक बसेस की। सो ज़रूर आप इन स्टॉक्स के ऊपर फोकस रख सकते हो। मैं अगेन कह रहा हूँ, मैं कोई बाइंग या फिर सेलिंग का रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, पर आपको लोगों को ये सारा जो लिंक है वो यहाँ पे कंटिन्यू होना चाहिए, इसीलिए वीडियो बनाया हुआ है। नेक्स्ट अगर स्टॉक की बात करें तो बजाज फाइनेंस, बजाज फाइनेंस तो बहुत ही ज़्यादा फॉर्म में चल रहा है, आप देख सकते हो सात हज़ार के करीब आ चुका है। इसके रिलेटेड भी मैं डिटेल वीडियो बना चुका हूँ कैसे आप लोग फोर्टी टू परसेंट के रिटर्न ईजिली कमा सकते हो पेशेंस के साथ। तो बजाज फाइनेंस भी आप लोगों के रडार के ऊपर ज़रूर यहाँ पे होना चाहिए।
नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो इसका भी न्यूज़ मैंने कल के दिन की पहली वीडियो भारती एयरटेल से रिलेटेड थी कि पता नहीं अब ये सच है कि झूठ है, बट गूगल, गूगल यहाँ पे भारती एयरटेल में बहुत ही हेवी इन्वेस्टमेंट कर सकता है। ये एक सोर्सेज के द्वारा, मीडिया रिपोर्ट्स के द्वारा एक न्यूज़ सामने आई। प्रैक्टिकली हजम होना थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा है क्योंकि जियो के साथ ऑलरेडी इनकी 34,000 करोड़ की इन्वेस्टमेंट है एंड जियो एंड एयरटेल तो आप सभी लोगों को पता है एक ज़बरदस्त कंपटीशन है। सो, यहाँ पे शायद से न्यूज़ हम लोगों को कुछ टाइम के बाद ऐसा लगता है कि गूगल या फिर एयरटेल खुद ही बोल दे कि अफवाह है करके, बट जब तक कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आती तब तक मैं भी कुछ नहीं बोलूँगा, बट ज़रूर आप भारती एयरटेल के और भी फोकस यहाँ पे बना के रख लेना। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो फ्यूचर रिटेल, फ्यूचर रिटेल ने भी कल सैटरडे के दिन आप लोगों ने देखा होगा सुप्रीम कोर्ट में अपने अधिकार का इस्तेमाल करते हुए यहाँ पे अमेजॉन डॉट कॉम के ऊपर यहाँ पे केस कर दिया है। यहाँ तक उन्होंने कह दिया है कि अगर यहाँ पे अगर फैसला इनके पक्ष में अभी नहीं आया तो डेफिनेटली एक ही ऑप्शन है, 35,000 लोगों की जॉब चली जाएगी, मतलब कंपनी शायद से इनको बंद करना भी पड़ सकती है। अभी इस स्टेटमेंट को क्या पॉजिटिव बाजार लेगा या निगेटिव लेगा कि केस यहाँ पे कर रहे तो शायद से उम्मीद की किरण पकड़ेंगे, या फिर उन्होंने यही कहा कि अगर हार गए तो सीधा सब कुछ ही खत्म। सो ये देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। Future retail, Future Enterprises and Future Lifestyle, ये तीन स्टॉक इस न्यूज़ के चलते कल हम लोग को प्रभावित होते हुए देखने को मिलेंगे, तो इनके ऊपर आप लोगों ने फोकस रखना है। साइमल्टेनियसली आप लोगों का जो फोकस है वो रिलायंस के ऊपर भी यहाँ पे कंटिन्यू रहना चाहिए। सो ये कुछ स्टॉक्स है जो कि आप लोगों ने कल के दिन पे स्टडी करने। देन लक्ष्मी ऑर्गेनिक, ऑलरेडी आप लोगों को पता है ये स्टॉक बहुत ही तेज़ी से भाग रहा है, वन साइडेड तेज़ी है, तो पहले ही मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि करेक्शन भी उस टाइप के ज़रूर यहाँ पे आएंगे। सो क्या यहाँ पे जो तेज़ी बनी हुई है क्या ये कंटिन्यू रहेगी, ये देखना बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग यहाँ पे रहने वाला है। तो कल इस स्टॉक के ऊपर भी आप लोगों का फोकस कंटिन्यू रहना चाहिए। देन एविएशन की अगर हम लोग बात करें, एयरलाइंस कंपनी की बात करें तो आपको पता है कि यहाँ पे जो रिस्ट्रिक्शंस थे थर्टीएथ अगस्त तक जो थे वो अभी यहाँ पे थर्टीएथ सितंबर तक एक्सटेंड कर दिए गए हैं। सो इसके चलते इंटरग्लोब एविएशन, स्पाइस जेट जैसी कंपनी के लिए बुरी खबर है, तो इसके ऊपर भी आप लोग यहाँ पे फोकस रख सकते हो। क्या हम लोग यहाँ पे शॉर्ट करके चले? बिल्कुल भी नहीं, ऐसा करना ही नहीं है। मैं सिर्फ आप लोगों को ये नॉलेज के लिए, आपको इन्फॉर्मेशन पता होना चाहिए, इसके लिए वीडियो बनाए जो कि आप लोगों को यहाँ पे सारा डेटा यहाँ पे अपडेट करके रेडीमेड हो चुका है। सो दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट स्टॉक्स थे, जैसे मैंने कहा कि न्यूज़ बेस के चलते यहाँ पे फोकस में थे, तो वो मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दिए। उसी के साथ साथ शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, इसको भी आप लोग रडार के ऊपर रख लेना। यहाँ पे स्टेक सेल्स की बात चल रही है तो एस सी आई के ऊपर भी आप लोग फोकस रख सकते हो, सरकारी कंपनी है। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट स्टॉक्स थे आपके सामने रख दिए, आप भी यहाँ पे स्टडी कर लेना, जो भी हो सके आप लोग अपने भी नोट्स यहाँ पे क्रिएट कर लेना एंड यहाँ पे जितना हो सके इन स्टॉक्स के बारे में अपनी प्रेडिक्शन भी ड्रॉ करने की कोशिश करते रहना। सो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।